पलट गी भाई या गाड़ी गोड मोनिंग दोस्तों आज फिर एक नहीं बोलो की शुरुवात भाई सुरजगुन रस्ते बेदाने और यहां देखलो गाड़ी यह मोड है इस मोड से आए और भाई यहां से लग रहा है यहां से गिरी है यह गाड़ी का सीशावी सावी रहा है चत्वी पिचेगी पलट गी भाई या गाड़ी पूरी पूरा रोड खरा भाई है यह गटना भाई सुरजगुन रोड गी है यह मैंने भी जाते विदेख्या है नंबर है कि डी एल कि यह नंब्रा भाई डी एल टू सी एडब्लू प्रसासन की गलती यह रोड पर कोई लाइट नहीं है ना दिल्ली बोडर पर और ना हर्याने की तरफ जाते टाइम है यह सूरजगुन है यह शूटिंग रेंज वाड़ा भाः मैं फारं गी तरफ जा रहा दा तो मैंने देख्वाई इस रोड पर कहीं पर भी लाइट में दिख्ञेंगी देख़्ों यह लाइट जलती है न यह वाली लाइट यह रात को में दिखाऊंगे जलती ही नहीं है ठीक है यह दो नॉर्मल इसी चीज है अच्छिनेंट तो होना यह आज नहीं तो कल होना था पर यह भाई सरक्षित हो किसी के साथ जादा चोटना लगी हो भाई यही काना चाहेंगे बा थोड़ा यह कट वटो भे न थोड़ा सा द्यान से मोड़ो भाई और वो भी ऐसे सुमसान रस्ते में तो बिल्कुल सेफली चलो किकी भाई सबका परिवार होता है ठीक है भाई इतना ही बोलना चाहेंगे बाकी भगवान से परातना करें सब सेफ हो किसी को चोट वोटना ल अब सब देखते विजा रहे हैं पर कोई इस ンदरी की प्रेस्चानी तो निस ली सब अपनी बैट बात बता देता हूं ऐलमेट पैना हाली पुलिस से बचने लिए नहीं है एक सेक्योर्टी वाय अपने शिर में चोट वोट ना लगे लग जाए यह गाड़ी पल्टी है यह गाड़ी पूरी ऐसे पल्टी है यह पलट के सीधी हुई जो गाड़ी को देखो गया आप देखो गाड़ी की छट पे भी लगी हुई है चोट लगे कोई ऐसे वाक्य हो हेलमट पहने के चलें सीट वेल्ट लगाएं और सुम्सान जंग आशे ना थोड़ा सा सेफली चलें पता नहीं चलता भाई तब कौन सी घटना हो जाए ठीक है स्पीड लिमिट में रखें बाकी चलते है भाई गाड़ी में तो ऐसा कुछ है नहीं कहीं पे मुझे बलड बलड दिखा नहीं तो सब सेफ होगा ठीक है बाकी भगवान देखे भाई इसके साथ क्या हुआ क्या न हुआ है